SEC-1 के वीडियो लेक्चर में आज आपको बताने वाले हैं एग्ज़ाम की पैटर्न कैसा होगा और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फिर से बताएंगे। आज कल मैंने आपको 10 क्वेश्चंस बताए थे और उसके ऑप्शंस। याद रहे कि जो एग्ज़ाम नेक्स्ट वीक होने वाला है उसमें से जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस उसमें आने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को अच्छे से वॉच करेंगे और समझ कर उसको, उसको याद करेंगे। ओके, तो सबसे पहले दिखाते हैं कि एग्ज़ाम प्रिपरेशन, एग्ज़ाम किस तरीके से होगा। यहाँ पे इसको हम लिख सकते हैं कि एग्ज़ाम प्रिपरेशन के साथ साथ एग्ज़ाम के जो टिप्स होंगे, याद रहे ये वाला जो एग्ज़ाम होगा आपके लिए ऑनलाइन होगा, ठीक है ना। टिप्स, एग्ज़ाम जो है ये ऑनलाइन होगा, आपको बस आपके ग्रुप में लिंक जाएगा, लिंक को आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली जो है एग्ज़ाम के जो क्वेश्चंस है वो खुलेंगे आपके पास और आपको क्वेश्चन पढ़ने हैं और क्वेश्चन पढ़ के सही जवाब पे टिक लगाना है। इस तरीके से एग्ज़ाम अगर आप देते हैं तो डेफिनेटली आगे आपके बहुत सारे कंपटीशन एग्ज़ाम होने वाले हैं और आजकल जितने भी मैक्सिमम एग्ज़ाम जो होते हैं वो सब ऑनलाइन होते हैं। आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम में अपीयर होना होता है और जितने सारे एग्ज़ाम है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड ही एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपके, आपका जो है तैयारी भी हो जाएगा और आपके लिए बेहतर भी होगा आपके आगे के लिए कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मान लेते हैं आपने अपना व्हाट्सअप खोला है। इस तरीके से आप देखेंगे आपके जो ग्रुप में है व्हाट्सअप ग्रुप में एक लिंक जाएगा, जिस तरीके से आप कर्सर पे देख रहे हैं ये लिंक जाएगा, ठीक है। इसमें लिखा रहेगा एग्ज़ाम और डेट वगैरह लिखा रहेगा। आपको बस क्या करना है, इस लिंक पे क्लिक करना है अपने एंड्रॉयड मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से, सिस्टम से, आपके पास जो भी है एंड्रॉयड मोबाइल स्मार्टफोन तो आपके पास रहता ही है, उसमें से आपको ये लिंक क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास google form खुलेगा, ठीक है। थोड़ा वेट करें, ये आपके पास google form खुला, आप देख सकते हैं फॉर्म के टॉप में लिखा हुआ है R L S Y college, जो भी हेडिंग लिखा हुआ है, सेम थ्री है और यहाँ पे जिसका सेशन है SEC-1 का एग्ज़ाम है। इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन भरना, जैसे आपका ईमेल आईडी है, आप ईमेल आईडी भर सकते हैं और ये ज़रूरी ईमेल आईडी यहाँ पे जो ज़रूरी है आपको भरना। ये आप जो रेड स्टार देख रहे हैं इसका मतलब आपको ईमेल आईडी डालना है, आपको अपना नाम डालना है उसके बाद, ठीक है। देखिए इसमें हमको डालना है, इसलिए यहाँ पे आगे हमको बढ़ने नहीं देना। मान लेते हैं हम यहाँ डाल देते हैं कुछ मेल आईडी, जो आपका मेल आईडी सही रहेगा आपको उसी को डालना है, ठीक है। मैं यहाँ सैंपल के तौर पे ये वाला डाल रहा हूँ, ओके। उसके बाद आपको नाम भरना है। सपोज़ मैंने यहाँ पे नाम भर दिया अपना, आ, यहाँ पे मैंने नाम भर दिया अकरम खान, ये मैंने एक नाम भर दिया, ठीक है। उसके बाद आपको ऑनर्स सब्जेक्ट डालना है। मान लेते हैं आपका जो है ऑनर्स कॉमर्स है, आप जिस ऑनर्स के भी हैं, बहुत, चूँकि ये वाला पेपर ऐसा है जिसमें सारे स्टूडेंट को पढ़ना, चाहे कॉमर्स हो, हिंदी हो, ज्योग्राफी हो, कंप्यूटर साइंस हो, मैथमेटिक्स हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जो भी आपका ऑनर्स है सबको सेमेस्टर थ्री में ये वाला पेपर पढ़ना है, ओके। चलें, ये आपने ये कर लिया।
उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी का रोल नंबर डालना है, जो भी आपका यूनिवर्सिटी का रोल नंबर है उसको आपको यहाँ पे डालना है। ओके, अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है, यहाँ देखें, ये मैं कुछ पैटर्न बना के रखा हूँ। यहाँ पे लिखा हो there are fifty multiple choice question of hundred marks, each question carries two marks, attempt all. पचास क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं और हर क्वेश्चन का दो मार्क्स है। तो इस तरीके से टोटल सौ नंबर की ये जो क्वेश्चन हो जाएगा और आपको सारे अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो इसके बाद एग्ज़ाम जो होगा, फाइनल एग्ज़ाम, जो एंड से में एग्ज़ाम होगा, या तो वहाँ पे पचास क्वेश्चन दिया रहेगा दो नंबर का, या फिर सौ क्वेश्चन दिया रहेगा एक नंबर का। ओके, उसके बाद ये सब फिल करने के बाद आप पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है, देखिए कंप्यूटर्स ब्रेन इज, कल भी ये क्वेश्चन आ चुका था और ये वाला आज भी आ गया। कंप्यूटर का ब्रेन क्या है, आप पढ़ें, मदरबोर्ड है, सीपीयू है, अरिथमेटिक यूनिट है, या फिर नॉन ऑफ दिस है। आपको पता है सीपीयू है, ठीक है, आपने इसको टिक लगा दिया। टिक लगाने के बाद अगर आप चाहते हैं इसको हटाना तो यहाँ से हटा भी सकते हैं। मान लेते हैं आप गलत आपने लगा दिया, फिर से आप लगा सकते हैं सीपीयू। ओके, चलिए सीपीयू लगाने के बाद फिर आप आगे बढ़ेंगे, आप अपने मोबाइल से स्क्रीन को स्क्रॉल करेंगे। फिर क्या बोल रहा हूँ, what is the full form of RAM. RAM एक मेमोरी है, रैम का फुल फॉर्म क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है, रीड एक्सेस मेमोरी है, रैंडम एक्सेस मशीन है, नन ऑफ the above है। तो ये इस पर मैं टिक लगाता हूँ, रैंडम एक्सेस मेमोरी। देखिए आपका इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मिल रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे क्वेश्चंस भी दिया जा रहा है, साथ में आपको ट्रिक भी बताया जा रहा है। अब यहाँ पे नीचे आते हैं, which of the following is design to control the operation of a computer. Computer जो है, कंप्यूटर के ऑपरेशन करने के लिए क्या चीज़ जो है यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। जैसे यहाँ पे which of the following is design to control the operations of computer, computer का ऑपरेशंस को कौन कंट्रोल करता है। यहाँ पे देखें application software, utility software, system software, user. मान लेते हैं ये सही है तो इसको हम यहाँ पे हमने टिक लगा दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए। A light sensitive device that converts drawing, printed text और अदर इमेजेस इनटू डिजिटल फॉर्म। ये सब क्वेश्चन लास्ट टाइम आ चुका है, उसके पहले भी आ चुका है, इसलिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपको दिखा रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आएगा। अगर आप पढ़ के जाएंगे, अगर आप वीडियोस को देखे होंगे या आप बुक को फॉलो किए होंगे या आप लेक्चर अटेंड किए होंगे तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। और, और अगर आप कोई किसी भी चीज़ में आप पार्टिसिपेट नहीं किए हैं, ना ही आप वीडियो को देखते हैं, ना लेक्चर आप फॉलो करते हैं, ना किसी बुक को पढ़ते हैं, तो फिर आपको जवाब देना मुश्किल हो जाएगा और सही जवाब नहीं दीजिएगा तो मार्क्स फिर नहीं आएगा और ये पेपर में पास होना कंपलसरी है, इसलिए इसको आप अच्छे से पढ़ें, ध्यान से पढ़ें। तो ये क्वेश्चन है, light sensitive device that converts drawing, printed text और other images into digital form is. अब यहाँ देखिए ये जो है क्या, कौन सा ऐसा डिवाइस है, लाइट सेंसिटिव डिवाइस है दैट कन्वर्ट्स, जो जो ड्राइंग को या प्रिंटेड टेक्स्ट को किस में कन्वर्ट करता है, डिजिटल फॉर्म में। क्या प्रिंटर हो सकता है, ओ एम आर हो सकता है, या स्कैनर या प्लॉटर। तो मेरे ख्याल में ये सही जवाब हो सकता है स्कैनर, क्योंकि स्कैनर से जो भी आपका पास डॉक्यूमेंट होते हैं, पेज होते हैं, उसको कन्वर्ट करके हम लोग कंप्यूटर में डालते हैं, उसको हम कहते हैं डिजिटल फॉर्म कहते हैं, ठीक है।
चलिए चार क्वेश्चन आ गया है। आगे देखते हैं, the basic computer architecture was developed by, ये क्वेश्चन है जो कंप्यूटर के हिस्ट्री से है। इसमें क्या है, the basic computer architecture was developed, यानी कि कंप्यूटर के बेसिक आर्किटेक्चर डेवलप किसके द्वारा किया गया था? चार्ल्स बेबेज है, एलन ट्यूरिंग है, जॉन वॉन न्यूमन है, ब्लेस पास्कल है। अब बहुत सारे बच्चे जो जानते हैं चार्ल्स बेबेज जो है फादर ऑफ द कंप्यूटर, इसमें टिक लगाएंगे, बट ये सही जवाब नहीं है ना, ये सही जवाब नहीं है। अच्छा, आप जो सही जवाब लगाए या गलत जवाब लगाएंगे तो क्या होगा आपको पता नहीं चलेगा, ये मार्क्स आपको बाद में बताया जाएगा, ठीक है। ये सारे जो मार्क्स है वो ऐड हो रहे हैं google form पे, जो कलेक्शन है वहाँ पे ऐड हो रहा है। मान लेते हैं आपने इसमें लगा दिया, इस थर्ड ऑप्शन में आपने टिक लगा दिया, तो अभी आपको पता नहीं चलेगा, बट अगर आप जानते हैं क्या इस क्वेश्चन को आप सर्च भी कर लेंगे, है ना, the basic computer architecture was developed by, हमने लगाया है जॉन वॉन न्यूमन में लगाया, ठीक है, आप इसको सर्च करेंगे। नेक्स्ट देखें, the shortcut command for opening an existing document in M S Word. M S Word एक सॉफ्टवेयर है। अगले क्लास में या एक दो क्लास के बाद आपको हमने पहले जो है पहले बताया था आपको जूम ऐप इंस्टॉल करना है। ये इसलिए मैं बताया था कि कॉलेज में अभी तक क्लास नहीं शुरू हुआ है और जब तक जूम ऐप आप इंस्टॉल नहीं करेंगे तो आपको हम जो क्लास में लाइव नहीं दिखा सकेंगे। जैसे आप हमारे स्क्रीन पे कैसे देखेंगे, अभी तो मैं आपको वीडियो भेजता हूँ, लेकिन अगर आप जूम इंस्टॉल करेंगे तो आपको मैं लाइव बताऊंगा, आप लाइव क्वेश्चन भी कर सकते हैं मुझसे, बिल्कुल वीडियो के फॉर्मेट में, वीडियो में आप आएंगे क्वेश्चन करेंगे। तो जूम आप इंस्टॉल कर लेंगे, अगर आपको नहीं आता है तो मैं लिंक भेज दूंगा, आप उसमें से इंस्टॉल कर लेंगे और जब भी हम टाइम देंगे आप उस टाइम पे लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर जाएंगे। तो बिल्कुल जिस तरीके से अभी आप स्क्रीन देख रहे हैं उसी इसी की तरह आप जो है जूम का यूज़ करके स्क्रीन को देखेंगे और समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन फोकस करते हैं, the shortcut command for opening an existing document, यानी एम एस वर्ड में ऑलरेडी पहले से कोई डॉक्यूमेंट अगर बना हुआ है तो किस शॉर्टकट कमांड से हम ओपन कर सकते हैं। सिंपल यहाँ पे आप देखें कंट्रोल प्लस ओ ही सही जवाब इसका है, तो आपने इसमें टिक लगाया, ओके। उसके बाद देखें print preview option is use to, print preview option किस लिए यूज़ किया जाता है, आप पढ़ें view before printing the document, document print करने के पहले देखने के लिए, view before printing the database, database print करने के लिए। तो ये सब ऑप्शन सही नहीं है, ये सही है। किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के पहले जो देखने की प्रक्रिया होती है उसको हम कहते हैं प्रिंट प्रीव्यू, ठीक है। चलिए ये भी हो गया, सात क्वेश्चन हमने आपको बता दिया, ये वाला ऑप्शन सही है। अब हम नीचे आते हैं, नीचे की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर आठ देखें, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है, सॉफ्टवेयर किस टाइप का है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, प्रोग्रामिंग है या फिर यूटिलिटी है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इसलिए कि इसमें काम किया जाता है, जिस सॉफ्टवेयर में यूज़र या हम या आप काम करेंगे उसको हम क्या कहेंगे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर।
ठीक है, चलें अब आगे बढ़ते हैं। हम दस ही क्वेश्चन बताएंगे आज। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। What is the blank space outside the printing area on a page, यानी जो पेज होता है उसको प्रिंट करने के जो आउटसाइड एरिया जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, ब्लैंक स्पेस जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, column, row, header, none of the above. तो इसमें शायद इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है, ना रो है, ना हेडर है, ना कॉलम है। ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the blank space outside the print area, printing area on a page. Printing area के जो, जो, जो पेज को प्रिंट करना उसके आउटसाइड स्पेस को क्या कहते हैं, शायद ये नन ऑफ द अबव ही होगा। ओके, इस पर मान ले, मान लेते हैं मैंने टिक लगाया। लास्ट क्वेश्चन क्या है, control plus S is used in to. Control plus S एक शॉर्टकट कमांड है, किस लिए यूज़ किया जाता है, डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए, या फिर फाइल ओपन करने के लिए, या नया फाइल ओपन करने के लिए, या पहले से बना वो फाइल ओपन करने के लिए, या फिर डॉक्यूमेंट जो खुला उसको बंद करने के लिए। तो कंट्रोल प्लस एस यही होता है सही जवाब। तो आपने यहाँ पर टिक लगा दिया। इसी तरीके से आपको जो नेक्स्ट वीक में एग्ज़ाम होगा वो तकरीबन 20 या 25 क्वेश्चन होंगे, आपको ऐसे ही पढ़ के जवाब देना है। देखिए ये बहुत सिंपल वे में मैं बता रहा हूँ, और इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस कर लेंगे, एग्ज़ाम के पहले 5-6 बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपका एग्ज़ाम बहुत बढ़िया जाएगा। ठीक है, और ये क्वेश्चन जो आता है ना इसी में जो है आगे पीछे करके क्वेश्चन आता है, इसलिए क्वेश्चन को देख के आप परेशान नहीं होंगे। तो टिक लगाने के बाद फाइनली आप जब नीचे आ जाएंगे, लास्ट में आ जाएंगे, तो देखें यहाँ पर फिर सबमिट बटन है, यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर, जैसे करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो चूँकि सब जवाब देना है तो आपके पास ये ऑप्शन आएगा, your response has been recorded. ठीक है, जब ये मैसेज अगर आपके पास आ गया समझेंगे आप कि आपका एग्ज़ाम सही तरीके से कंडक्ट हो गया और आपने रिस्पांस पे सही रिस्पांस पर टिक लगाया। उसके बाद आप जो है सबमिट कर दिए, ये वाला मैसेज आ रहा तब, अगर ये मैसेज नहीं आया है तो समझे कि आपका फॉर्म सबमिट नहीं हुआ। अब ये सबमिट हो गया, अब ये मेरे पास आ जाएगा, हम उसमें सारे स्टूडेंट का रिकॉर्ड को निकालेंगे, कितने लोगों ने सही जवाब दिया, कितने लोगों ने गलत जवाब दिया, टोटल मार्क्स हमारे पास आ जाएगा। फिर उसके बाद हम रिजल्ट को पब्लिश करेंगे। तो ये आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, तैयारी हो जाएगी और आप कुछ सीख भी लेंगे। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा आपको। और वीडियो को पूरा देखा करें, जब भी ग्रुप में वीडियो जाता है उसको आप पूरे देखें, अच्छे से देखें, और जो समझ में नहीं आता मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, पर्सनली व्हाट्सअप कीजिए, ग्रुप में डालिए। उसके बाद क्या होगा, इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपको डेफिनेटली आपको बहुत सारी चीज़ें मालूम हो जाएंगी। चलिए ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.